हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवाना सिंधी, स्वागत है आपका Classic Tadka में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मटन पठानी। ये बहुत मज़े का और टेस्टी बनता है। ये बहुत ही कम मसालों में बनकर बहुत ही बढ़िया रेडी होता है। इसे पेशावरी मटन भी कहते हैं, सब अलग-अलग नामों से जानते हैं। अगर अभी तक आपने ये ट्राई नहीं किया तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और गर्मा-गर्म तंदूरी रोटी या तो रुमाली रोटी के साथ, गरम-गरम चपाती के साथ इंजॉय कीजिएगा। ये बहुत टेस्टी होता है। आप ये कभी भी कोई भी गेस्ट आने वाला हो तो भी आप बना सकते हो। तो चलिए फिर बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो फिर शुरू करते हैं मटन पठानी किस तरीके से बनाएं। तो सबसे पहले हमने कुकर के अंदर 500 ग्राम मटन ले लिया। इसको अच्छे से हमने धोकर साफ़ कर लिया था और कोरा कर लिया था बिल्कुल, इसमें पानी ना रहे उस बात का भी ध्यान रखें। ये हमने बकरे का गोश्त लिया है 500 ग्राम और गैस की फ्लेम को हमने स्टार्ट कर दिया है। और सबसे पहले इसमें हम नमक डालेंगे स्वाद के मुताबिक और आधे से भी कम इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और दो हमने कश्मीरी लाल मिर्चें डाल दी हैं। देखिए इसके अंदर बहुत ही कम मसाले डाले जाते हैं और एक चम्मच भर के हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। तो पेस्ट डालने के बाद अब इसके अंदर हम एक चम्मच भर के काली मरी पाउडर या तो फिर सफ़ेद मरी पाउडर इसमें डाल देंगे। काली मिर्च होती है वो डाल दी। अगर, अगर आपके पास सफ़ेद मरी पाउडर नहीं है तो आप काली मरी को भी पीस के इसमें डाल सकते हैं, उससे टेस्ट में कुछ फ़र्क नहीं आएगा, सेम टेस्ट होगा। ठीक है, अब ये मसाले डालने के बाद इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर हम तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि इसके अंदर बकरे के गोश्त के अंदर चर्बी ज़्यादा होती है तो उसी के अंदर ये बनकर रेडी हो जाता है और हमें पानी ज़्यादा ऐड इसमें नहीं करना है। हम इसके अंदर थोड़ा सा ही पानी डालेंगे। इसको थोड़ी देर के लिए पहले हम भून लेंगे ताकि मसाले अच्छे से गोश्त के साथ भूनना भून जाए। और भून जाने के बाद इसके अंदर हम थोड़ा सी पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे। तो देखिए मसाले अच्छे से मटन पर लग गए हैं। अब इसके अंदर हमने आधा ग्लास पानी सिर्फ डाला है ताकि अच्छे से मटन गल जाए, उससे ज़्यादा पानी का इस्तेमाल हमें नहीं करना है। तो इसको हम 10 मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। 80% हमको इसको पका लेना है। ठीक है, तो कुकर को हमने बंद कर लिया है। दो विसल बजने के बाद इसको हमने 10 मिनट तक पका लिया था। तो देखिए 10 मिनट के बाद हमने कुकर को खोल के देखा है तो थोड़ा सा पानी रह गया है। इसको हमें जला लेना है, इसको हमें बिल्कुल ड्राई कर लेना है। ठीक है, इसमें बिल्कुल भी पानी की मात्रा ना रहे उस बात का ध्यान रखें। तो 80% हमारा मटन पककर रेडी हो चुका है। अब इसको हम आगे भी पकाएंगे। तो देखिए किस तरह के किस तरीके से हमें इसे बनाना है। तो आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल ड्राई हो चुका है। देखिए बिल्कुल हमने जो पानी था इसमें वो एक्स्ट्रा वो जला दिया है। अब हमें क्या करना है, एक कढ़ाई ले ली है। दूसरी साइड कढ़ाई में हमें फ्रेंच फ्राइज़ बनानी है। अब फ्रेंच फ्राई फ्रेंच फ्राइज़ बनाना बिल्कुल आसान है। आप किसी की भी वीडियो देखकर फ्रेंच फ्राइज़ आसानी से बना सकते हो। तो इस तरीके से हम फ्रेंच फ्राइज़ बना लेंगे। ये मैंने 400 से 500 ग्राम आलू लिए थे, जिसकी मैंने फ्रेंच फ्राइज़ बनाकर रेडी कर ली है। देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, तो इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब हमें क्या करना है, इसी तेल में हम मटन बनाएंगे। तो पहले हम इतना सारा तेल नहीं लेंगे, सब तेल हमने निकाल लिया है। और सब तेल में से हमने थोड़ा सा, यानी कि आप समझिए 50 ग्राम जितना तेल हमने उसी कढ़ाई में लिया है, बाकी एक्स्ट्रा जो तेल था वो हमने साइड पे रख लिया है। तो अब उसी तेल के अंदर हमें क्या करना है, जो बड़ी वाली मिर्चें होती हैं वो हमने इसका इस्तेमाल किया, उसमें इसको हमने बीच में से चीरे करके इस तरीके से टुकड़े कर लिए हैं, जिसको हम स्टफिंग करके बनाते हैं। शिमला मिर्च भी आप कह सकते हैं। देखिए इस तरीके से मिर्ची अच्छे से पक जाए, उसके बाद इसमें हमें क्या करना है, टमाटर ऐड करना है। तो टमाटर मैंने दो बड़ी साइज़ के लिए थे, जिसके इस तरीके से चार चार टुकड़े कर लिए थे। तो मिर्ची और टमाटर तेल में हो जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, इसको हम थोड़ी देर के एक मिनट के लिए ढकेंगे ताकि थोड़ा सा अच्छे से गल जाए। ज़्यादा हमें इसको पकाना नहीं है, सिर्फ इसकी अच्छे से खुशबू आ जाए। ठीक है, तो ये अच्छे से पक चुकी है। अब हमें क्या करना है, टमाटर के ऊपर के जो कवर होता है, जो इसका छिलका होता है, वो हमें निकाल लेना है। तो स्वाद के मुताबिक इसके अंदर हम पहले थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और नमक ऐड करने के बाद इसमें हम आधा चम्मच जितना गरम मसाला डालेंगे। तो हमने नमक डाल दिया है और आधा चम्मच गरम मसाला डाला है और एक चम्मच भर के हम इसमें चाट मसाला ऐड करेंगे। ये तीन चीज़ें हमने ऐड की है टमाटर और मिर्ची के अंदर। कौन सी तीन चीज़ें ऐड की है, स्वाद के मुताबिक नमक, थोड़ा आधा चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच भर के चाट मसाला। नमक आप ध्यान से डालें क्योंकि मटन में हम ऑलरेडी नमक डाल चुके हैं, तो उस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो अब देखिए जो टमाटर हमारे गल चुके हैं, तो इसके ऊपर से जो छिलका निकल रहा है आसानी से, तो टमाटर के सभी छिलकों को हम निकाल लेंगे इस तरीके से। देखिए तो सभी टमाटर के छिलकों को हमने निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, जो हमने मटन गला कर रखा है और बिल्कुल कोरा कर लिया है, उसे हम इसमें डाल देंगे। देखिए इसमें बहुत ही कम मसाले ऐड होते हैं और बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनकर रेडी होता है। पेशावरी मटन और ये पठानी मटन में यही बात होती है कि ये बहुत मज़े का और टेस्टी बनता है और बहुत कम मसालों में फटाफट से बनकर रेडी हो जाता है। बकरे का मटन होता है तो इसको ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं होती, यह आसानी से पंद्रह से बीस मिनट में गलकर रेडी हो जाता है। ठीक है, तो देखिए अब सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लास्ट में हमें क्या करना है, तो जो हमने कश्मीरी लाल मिर्चें डाली थी वो मैं इसमें से निकाल लूँगी। ठीक है, और लास्ट में जो हमने फ्रेंच फ्राइज़ बना के रखी थी वो हम इसमें ऐड करेंगे। अगर आप चाहो तो इसके अंदर भी फ्रेंच फ्राइज़ डालते हो या डाल सकते हो, या तो गार्निशिंग करने के लिए भी आप ले सकते हो, या वो आपकी चॉइस पे है। लेकिन मैं इसमें ही डाल दूँगी। तो जो फ्रेंच फ्राइज़ हमने रेडी करके रखी थी वो हम मटन में डाल देंगे और मटन में डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये हमारा मटन पठानी रेडी हो चुका है खाने के लिए गर्मा गर्म। अब हमें क्या करना है, लास्ट में हमें हरा धनिया डाल देना है। तो हम इसके ऊपर हरा धनिया डाल देंगे। तो गर्मा गर्म हमारा मटन पठानी पेशावरी मटन रेडी हो चुका है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए, ट्राई कीजिए। ये गर्मा गर्म रुमाली रोटी और तंदूरी रोटी के साथ बहुत मज़े का लगता है।
तो बनाइए और अपनी फैमिली मेम्बर को खिलाइए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको ये मटन पठानी की रेसिपी कैसी लगी। और नई नई रेसिपी जानने के लिए मेरी चैनल Classic Tadka के साथ बने रहिए। और अगर आप नए हैं और अभी तक आपने मेरी चैनल Classic Tadka को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि Classic Tadka को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो जल्द ही मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दुआओं में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।